Hello friends, welcome to my channel IQBAL BABAINElectricsolutions। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि पावर फैक्टर क्या होता है और पावर फैक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, unity, lagging, leading power factor क्या होता है, पावर फैक्टर को सही करने के लिए कौन सी डिवाइस का यूज़ किया जाता है और वो पावर फैक्टर को कैसे करेक्ट करता है। तो पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। हमारे इंडिया की फ्रीक्वेंसी कितनी है? 50 हर्ट्ज़। 50 हर्ट्ज़ मतलब एक सेकंड में इलेक्ट्रिसिटी की 50 साइकिल्स क्रॉस हो जाती हैं। तो दोस्तों, साइकिल्स मतलब क्या होता है? आप लोग जो ये वेव फॉर्म देख रहे हैं ये एक साइकिल है। ऐसी 50 साइकिल्स क्रॉस हो जाती हैं एक सेकंड में। तो दोस्तों, हमारी जो इलेक्ट्रिकल की साइकिल है इसकी हाइट कितनी होती है वो डिपेंड करता है कि वो किस चीज़ की साइकिल है। तो कंसीडर कर लेते हैं ये वोल्टेज की साइकिल है, तो सिंगल फेस में वोल्टेज कितना आता है? 220 वोल्ट। तो इसका एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा? 220 वोल्ट। जैसे वोल्टेज की साइकिल होगी सेम ऐसी ही करंट की भी एक साइकिल होगी। तो दोस्तों, कंसीडर कर लो कि ये करंट की साइकिल है। करंट की साइकिल की हाइट कितनी होगी वो डिपेंड करता है सर्किट में से कितना करंट फ्लो हो रहा है। हमारी जो वोल्टेज की साइकिल होती है वो फिक्स होती है क्योंकि हमारी वोल्टेज फिक्स होती है। बट दोस्तों, हमारा करंट चेंज होता रहता है। करंट की साइकिल कितनी बड़ी होगी वो डिपेंड करता है कितना करंट फ्लो हो रहा है। जैसे मैं अभी कंसीडर कर लेता हूँ कि एक एम्पेयर का करंट फ्लो हो रहा है तो हमारे साइकिल की हाइट कितनी होगी? एक एम्पेयर जितनी। तो दोस्तों, ये बात रही कि वोल्टेज और करंट की साइकिल, जैसा कि हमने देखा वोल्टेज और करंट की साइकिल अलग-अलग है। एक्चुअल में क्या होता है, ये दोनों साइकिल एक ही में होती हैं, मतलब एक ही वायर में से ये दोनों साइकिल क्रॉस होती हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग वेव फॉर्म में देख सकते हो, मैंने वोल्टेज और करंट की वेव फॉर्म एक ही में बनाई है। तो एक्चुअल में ऐसे ही हमारी साइकिल फ्लो होती है। तो दोस्तों, हमारे इंडिया की फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज होती है, तो ऐसी ही 50 साइकिल क्रॉस हो जाती हैं एक सेकंड में। तो दोस्तों, पहले हम देख लेते हैं what is power factor. The cosine of angle between voltage and current is called power factor. मतलब दोस्तों, वोल्टेज की वेव फॉर्म एंड करंट की वेव फॉर्म के बीच में जो कोसाइन एंगल होता है उसको हम लोग पावर फैक्टर बोलते हैं। दोस्तों, अभी इसको और अच्छे से समझेंगे। पावर फैक्टर को शॉर्ट में पीएफबी बोला जाता है। दोस्तों, कितने टाइप के पावर फैक्टर होते हैं? First is unity power factor, second is lagging power factor and third is leading power factor. तीन टाइप के पावर फैक्टर होते हैं। दोस्तों, ये तीनों टाइप के पावर फैक्टर को समझने के लिए हमें पहले समझना पड़ेगा कि इलेक्ट्रिकल सिस्टम में कितने टाइप के लोड होते हैं। Types of electrical load: resistive load, inductive load and capacitive load होता है। तो रेजिस्टिव लोड में कौन कौन से लोड आते हैं? प्रेस हीटर, वाटर हीटर और ये सब रेजिस्टिव लोड हैं। तो रेजिस्टिव लोड का पावर फैक्टर Unity होता है। Unity मतलब वोल्टेज एंड करंट की वेव फॉर्म है वो साथ में क्रॉस होती है जीरो डिग्री पर। जैसे कि आप वेव फॉर्म में देख सकते हैं, जो पर्पल कलर की वेव फॉर्म है वो वोल्टेज की है और जो ऑरेंज कलर की वेव फॉर्म है वो करंट की है। ये दोनों एक साथ जीरो पॉइंट को क्रॉस कर रही हैं, तो वोल्टेज और करंट के बीच में कुछ भी एंगल क्रिएट नहीं होगा, मतलब जीरो एंगल होगा। पावर फैक्टर को डिनोट किया जाता है कोस थीटा से। थीटा मतलब वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल। तो रेजिस्टिव लोड में कितना एंगल होगा? जीरो। तो पावर फैक्टर कितना हुआ? Cos zero equal to one. One मतलब Unity पावर फैक्टर। अब देख लेते हैं इंडक्टिव लोड में कौन-कौन से लोड आते हैं। दोस्तों, जितने भी मोटर होती हैं वो सारे इंडक्टिव लोड हैं, जैसे कि ceiling fan, table fan, motor pump, mixer, drill machine, grinder machine. जितने भी मोटर हैं वो इंडक्टिव लोड होते हैं। दोस्तों, inductive load lagging power factor बनाता है। इंडक्टिव लोड मतलब जिसके कोयल होती है वो इंडक्टेंस होता है। इंडक्टेंस की प्रॉपर्टी होती है कि वो करंट को एकदम चेंज नहीं होने देता, जिसकी वजह से हमारा करंट पीछे रह जाता है। वोल्टेज से कितना पीछे रह जाता है वो डिपेंड करता है कितना इंडक्टेंस है। दोस्तों, अगर लोड प्योर इंडक्टिव होगा तो करंट 90 डिग्री पीछे चलेगा। तो पावर फैक्टर क्या होगा? प्योर इंडक्टिव के लिए cos 90 equal to zero, मतलब पावर फैक्टर जीरो। पर दोस्तों, ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है कि प्योर इंडक्टिव लोड हो। मोटर की कोयल का कुछ रेजिस्टेंस भी होता है। दोस्तों, जैसा कि आप वेव फॉर्म में देख सकते हैं, purple colour wave form voltage की है and green colour form current की है। तो वोल्टेज की वेव फॉर्म पहले जीरो पॉइंट को क्रॉस कर रही है और करंट की वेव फॉर्म कुछ देर बाद क्रॉस कर रही है, मतलब ये Lagging Power Fector है। दोस्तों, नॉर्मली मोटर का पावर फैक्टर 0.8 होता है, मतलब वोल्टेज और करंट के बीच में 36.86 डिग्री का एंगल क्रिएट होता है, मतलब करंट 36.86 डिग्री पीछे रह जाता है। तो theta equal to 0.8 power factor होता है। अब देखते हैं कैपेसिटिव लोड कौन कौन से होते हैं। नॉर्मली कैपेसिटिव लोड कोई भी नहीं होता है, इसके लिए हम कैपेसिटर का यूज़ करते हैं। As a capacitive load capacitor के केस में करंट 90 डिग्री आगे रहता है वोल्टेज से, इसके लिए इसको Leading Power Fector कहते हैं। कोस 90 इक्वल टू जीरो होता है, जैसे कि आप वेव फॉर्म में देख सकते हो। पर्पल कलर की जो वेव फॉर्म है वो वोल्टेज की है, ग्रीन कलर की वेव फॉर्म है वो करंट की है। ग्रीन वेव वेव फॉर्म जीरो को पहले क्रॉस कर रही है, फिर वोल्टेज की वेव फॉर्म क्रॉस कर रही है, सो इसको Leading Power Fector बोलते हैं। तो जैसा कि दोस्तों रेजिस्टिव लोड भी होता है, इंडक्टिव लोड भी होता है, पर कैपेसिटिव लोड नहीं होता। इसकी वजह से दोस्तों हमारी इंडस्ट्री का पावर फैक्टर Lagging नहीं होता। कभी आपने नहीं सुना होगा कि हमारा पावर फैक्टर लीडिंग में है। हमारा इलेक्ट्रिकल सिस्टम में 60% लोड इंडक्टिव लोड ही है और 40% लोड वो हमारे रेजिस्टिव लोड हैं। कैपेसिटिव लोड कोई भी नहीं होता। तो इंडक्टिव और रेजिस्टिव लोड इतना ज़्यादा होने की वजह से हमारे इलेक्ट्रिकल सिस्टम में पावर फैक्टर हमेशा Lagging में ही होता है। दोस्तों पावर फैक्टर अगर Lagging में होगा या फिर लीडिंग में होगा तो भी हमारे इलेक्ट्रिकल सिस्टम में लॉस होता है। तो दोस्तों आप लोगों ने सुना होगा कि हमारी इंडस्ट्री का या हमारी बिल्डिंग का पावर फैक्टर 0.8 से 0.7 है। तो हम इस पावर फैक्टर को इम्प्रूव करने के लिए APFC panel का यूज़ करते हैं। APFC panel की सहायता से हम लोग पावर फैक्टर को इम्प्रूव करते हैं, मतलब Unity Power Fector मेंटेन करने की कोशिश की जाती है। Unity Power Fector सबसे बेस्ट होता है APFC panel, automatic power factor correction panel. APFC panel के अंदर हम लोग कैपेसिटर का यूज़ करते हैं। दोस्तों अगर पावर फैक्टर Lagging कर रहा है तो इलेक्ट्रिकल सिस्टम के अंदर हम कैपेसिटर का यूज़ करते हैं। कैपेसिटर डालने की वजह से क्या होता है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, इंडक्टर की वजह से करंट हमारा पीछे रह जाता है और जो हमारा कैपेसिटर है इसकी वजह से हमारा करंट आगे जाता है। तो दोस्तों समझ लीजिए अगर Lagging Power Fector होने की वजह से हमारा करंट 30 डिग्री पीछे गया है तो हम लोग कैपेसिटर के डालेंगे जिससे कि वो 30 डिग्री करंट को आगे लेकर आएगा, तो दोनों का काम अपोजिट हो जाएगा, तो उसकी वजह से करंट वन पर मेंटेन रहेगा। मतलब इंडक्टर 30 डिग्री पीछे खींच रहा है और कैपेसिटर 30 डिग्री आगे खींच रहा है, तो उसकी वजह से क्या होगा, वोल्टेज जब जीरो को क्रॉस करता है सेम उसी टाइम पर करंट भी जीरो को क्रॉस करेगा। मतलब हमारे सिस्टम का ओवरऑल पावर फैक्टर कितना हो जाएगा, Unity. तो दोस्तों Lagging Power Fector को इम्प्रूव करने के लिए हम लोग कैपेसिटर का यूज़ करते हैं। अब देखते हैं पावर फैक्टर का फॉर्मूला क्या है। P is equal to V I cos theta. तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, cos theta mean power factor होता है। अगर हमको पावर फैक्टर निकालना है तो theta is equal to P upon V I, इसको हम दूसरे तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, K W upon K V A. तो दोस्तों तीन टाइप के पावर फैक्टर होते हैं, unity, lagging and leading. Normally हमारे इलेक्ट्रिकल सिस्टम में Lagging ही पावर फैक्टर होता है, उसको Unity पर मेंटेन करने के लिए हम लोग कैपेसिटर का यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thank you for watching. आज की वीडियो कैसी लगी लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.